एक छोटी सी गलती आपके काफी सारे पैसे बर्बाद कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, Flipkart के सेल के दौरान आप में से काफी लोग आईफोन खरीदने का प्लानिंग कर रहे होंगे, कोई लैपटॉप बाय करना चाहता है, कोई अपने घर के लिए टीवी, फ्रिज, एसी बाय करना चाहता है, या कोई अपने लिए ईयरफोन। तो आप 1000 से लेकर के 1 लाख तक कोई भी प्रोडक्ट बाय करना चाहते हो, लिमिट कुछ नहीं है, लेकिन open box delivery बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो प्रीपेड ट्रांजैक्शन के लिए थोड़ा डिफरेंट है, कैश ऑन डिलीवरी के लिए थोड़ा डिफरेंट है। अगर प्रोडक्ट आप तक खराब आ जाएगा तो कैसे इससे डील किया जाता है, ये सारी तमाम जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि भाई 2000 लाइक टारगेट है एंड 400 कमेंट्स मुझे चाहिए, जरूर करके बता देना। तो open box delivery आखिर है क्या, उसको जानने से पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज, आप में से काफी लोग पहले बाय करते थे फोन, तो प्रोडक्ट आपने जैसे ऑर्डर किया डिलीवरी बॉय आप तक पहुंचता था और आपको प्रोडक्ट देकर के चला जाता था। अब उस जो डब्बे के अंदर है, क्या वो ओरिजिनल चीज है, क्या उसके अंदर आपको साबुन मिल गया, ये सारी ना टेंशन वाली बात होती थी और फिर बहुत सारे कस्टमर को दिक्कत आने लगी थी। तो इस चीज को अच्छे से टैकल करने के लिए Flipkart ने लॉन्च किया open box delivery. अब इस सिस्टम के अंदर होता क्या है कि जब भी आपने प्रोडक्ट ऑर्डर किया, डिलीवरी बॉय आपके घर तक आएगा और आपको चीजों को पहले ओपन करके दिखाएगा कि पहले देख लो भैया, इसके अंदर जो भी प्रोडक्ट आपने ऑर्डर किया था सब कुछ वही है या फिर नहीं। और ज्यादातर ना वो अपने की रिंग से ही कर देते हैं, तो भाई वो आप चीज चेक कर लेना, हो सकते है तो उनको नाइफ दे देना, अच्छे से करा लेना। अगर सब कुछ सही रहेगा तो फिर आप उसको ओटीपी दीजिए और प्रोडक्ट को आप अपने घर पे ले जाइए। यही सिस्टम है दोस्तों। तो इससे हुआ क्या फायदा कि Flipkart का भी नुकसान नहीं हुआ, आपका भी नुकसान नहीं हुआ और डिलीवरी वाले लोग भी खुश रहे और साथ ही साथ सेलर जो आपको प्रोडक्ट पहुंचाया है वो भी खुश रहेगा। तो ये जो सर्विस है ये कई लोगों के लिए हेल्पफुल भी और अच्छा भी है, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों को दिक्कत भी आती है कि भैया अगर हमने कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर किया है तो पेमेंट पहले करना है या बाद में करना है। लेट सपोज कोई प्रोडक्ट मिसिंग है तो उसका रिफंड मिलेगा या रिप्लेसमेंट मिलेगा। और कई सारे केसेस में ऐसा भी होता है ना कि आप घर पे नहीं हो और आपके घर वाले रिसीव कर रहे हैं और उनको उतना आइडिया नहीं है कि क्या है इसके अंदर, और उस वक्त ओटीपी शेयर कर दिया तो क्या दिक्कत आएगी। तो ये सारी समस्याओं के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन अब चलो ना स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं कि क्या ये सर्विस फ्री है या इसके पैसे लगते हैं। तो भैया ये सर्विस पूरी तरीके से फ्री है और इसके कोई भी पैसे आपको नहीं देने पड़ते हैं। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना कि open box delivery हर एक पिन कोड और हर एक प्रोडक्ट के लिए वैलिड नहीं होता है। उसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूं। लेट सपोज एक पोको M6 Pro phone है, उसको हम बाय करना चाहते हैं, तो जैसे ही आप बाय now पे क्लिक करते हो और उसके बाद जब ऑर्डर समरी पेज आता है, यहां पर से आपका एड्रेस दिखेगा, नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करोगे तो आपको दिखेगा rest assured with open box delivery. तो यहां पर से आपको ये वाला अगर लोगो आ जाता है, ये पूरा डिटेल्स के साथ आता है, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि जब भी ये प्रोडक्ट आपको मिलेगा open box delivery पूरा सिस्टम फॉलो होगा, तब जाकर के आपको ये प्रोडक्ट मिलेगा। तो जो भी पिन कोड है, जो भी प्रोडक्ट आप बाय करना चाहते हैं, ये चीज आपको ऑर्डर समरी पेज पे ही दिखाया जाएगा। खैर अब बात करते हैं दोस्तों कि अगर ये जो प्रोडक्ट आपको मिल रहा है open box delivery में मिल रहा है, तो यहां पर क्या-क्या चीज फॉलो होता है जिसके बारे में जानकारी रखना जरूरी है। तो जैसे ही आपने इस प्रोडक्ट को ऑर्डर किया, जब ये आउट फॉर डिलीवरी होगा तो आपको एक ओटीपी मिलता है आपके फोन नंबर पे। इनफैक्ट आप चाहो तो ऐप में भी ये चीज जाकर के चेक कर सकते हैं। अब इस ओटीपी को आपको डिलीवरी एजेंट को देना होता है open box delivery का पूरा प्रोसीड्योर को फॉलो करने के बाद में, और वो पूरी तरीके से चेक करेगा तब जाकर के आपको ये चीज देना होता है। अब यहाँ पर क्या-क्या चीज होता है अब उसके बारे में बात करते हैं। लेट सपोज बंदा आया आपके पास और आपको बोलेगा कि भैया ये open box delivery वाला सिस्टम है, तो इसके लिए ना आपको जो आपने डिलीवरी के लिए अपना फोन नंबर यूज किया है उसके लास्ट फोर डिजिट आपको देने होते हैं, तब जाकर के ये पूरा प्रोसीड्योर स्टार्ट होता है उनके फोन के अंदर, जो कि आप भी चाहो तो देख सकते हो। इसके बाद डिलीवरी एजेंट को बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि जो बॉक्स मिला है वो अच्छे पैकिंग के साथ है या फिर नहीं, इसके अलावा जो अंदर का बॉक्स है वो अच्छे पैकिंग के साथ है फिर नहीं। इसके साथ साथ वो लोग ओपन करेंगे और अंदर का भी चीजें देखेंगे, लाइक चार्जर ये सब सब कुछ दिया गया है या फिर नहीं। सब चीज जब हो जाता है उसके बाद पिक्चर लेकर के ओके करेंगे और उससे के बाद आपको सब चीज सेटिस्फैक्शन के बाद ही पूरी तरीके से होने के बाद आप ओटीपी दीजिएगा, तब जाकर के आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा। अब यहां पर है ना दो तीन चीज होता है। पहला तो ये हो सकता है कि लेट सपोज जो आपने प्रोडक्ट ऑर्डर किया वो आपको मिला नहीं है, कुछ और ही आ गया है। सेकेंड केस ऐसा भी हो सकता है कि कुछ यूनिट जो आपने मंगाया है हो सकता है कि उसमें डैमेज है। लेट सपोज हमने फोन का एग्जांपल दिया क्योंकि वो तो छोटा प्रोडक्ट है, बट कई सारे केसेस में ऐसा होता है ना, जैसे हमने टीवी भी मंगाया है ऑनलाइन, तो टीवी का स्क्रीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कई लोग बत्तीस इंच का मंगा रहे हैं, कई लोग बड़े स्क्रीन मंगाते हैं। तो लेट सपोज वो क्रैक है तो उस केस में अगेन आपको यहाँ पर रिप्लेसमेंट या रिफंड मिल सकता है। और एक चीज है दोस्तों कि प्रीपेड किए हैं तब तो सब चीज स्मूथली चल रहा है, लेकिन कैश ऑन डिलीवरी अगर आपने किया है तो क्या आपको पैसे पहले देने होंगे जब ओपन बॉक्स हो रहा है उसके पहले या बाद में, ये जानना बहुत जरूरी है। तो यहां पर क्लियरली मेंशन किया गया है Flipkart के टर्म्स एंड कंडीशन में कि जैसे ही प्रोडक्ट आप open box delivery करा रहे हो उसके पहले आपको पैसे देने पड़ते हैं। कोई भी प्रोडक्ट आपने ऑर्डर किया, चाहे वो छोटा प्रोडक्ट हो या बड़ा प्रोडक्ट हो, क्योंकि मैं आपको ये चीज इसलिए बता रहा हूं ना क्योंकि अभी कुछ दिन पहले एक मैंने पूमा का शू ऑर्डर किया था तो उसमें भी open box delivery था। मतलब आप इमेजिन कर सकते हो एक मतलब नॉन इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट में भी ये चीज किया गया है। साथ ही साथ कई सारे ईयरफोन में भी किया जाता है, फोन ये सब में तो चलो बहुत पहले से चला आ रहा है। इसके साथ साथ अगर आप electronic appliances let suppose TV कर रहे हो ऑर्डर, या फिर फ्रिज कर रहे हो, या इनफैक्ट अगर आप वॉशिंग मशीन भी कर रहे हो तो सब में open box delivery होता है। मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स बाय किए हैं ज्यादातर तो मैं ऑनलाइन ही बाय करता हूं, सब में ओपन बॉक्स होता है। हालांकि दोस्तों open box delivery के अंदर केवल तीन चीज चेक किया जाता है कि जो प्रोडक्ट आपको मिला है क्या वो डैमेज कंडीशन में है, रॉन्ग प्रोडक्ट तो आपको नहीं मिल गया है, और कोई मिसिंग आइटम है या फिर नहीं। इसके अलावा फंक्शनैलिटी हो गया, लेट सपोज अगर आप फोन का कैमरा ऑन करके चेक करना चाहते हो कि अच्छा काम कर रहा है या फिर नहीं, या हो सकेगा कि आपने कोई टीवी ऑर्डर किया उसका ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छा से काम कर रहा है या फिर नहीं, या कुछ भी हो सकता है कि वॉशिंग मशीन आया भैया उसको हम चला के देख लेते हैं, तो ये सब चीज ना चेक नहीं किया जाता है। बस ये जो तीन चीज मैंने आपको बताया वही चेक किया जाता है। अब बात करते हैं कि रिफंड का क्या प्रोसेस होता है, क्योंकि ये जानना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हो सके कि open box delivery के समय ही कोई प्रॉब्लम हो जाए या इसके बाद कोई प्रॉब्लम होगा तो कैसे डील करते हैं। तो open box delivery के अंदर लेट सपोज अगर आपने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया और उसका कोई पार्ट मिसिंग है या कोई डैमेज प्रोडक्ट आ गया या डिफेक्टिव आइटम आ गया है, तो उस केस में जो रिफंड है दोस्तों, अगर आपने ऑनलाइन पेमेंट पहले ही कर दिया था तो उस केस में यहां पर लिखा हुआ है दो बिजनेस डेज में आपको ये पैसे वापस हो जाएंगे, बट मुझे नहीं लगता इतना जल्दी होता है, मैक्सिमम सेवन डेज तक लग सकता है। एंड सेकेंड केस में अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी करके डायरेक्ट कैश दिया है डिलीवरी एग्जीक्यूटिव को, तो वो पैसे आपको हैंड टू हैंड वापस मिल जाएंगे। लेकिन जो तीसरा चीज है, कई लोग क्या होता है ना कि भैया मंगा लेते हैं कैश ऑन डिलीवरी के नाम पे और उसके बाद वो लोग क्या करते हैं, यूपीआई ट्रांजैक्शन कर देते हैं या कार्ड पेमेंट करते हैं, तो उस केस में जो रिफंड है दोस्तों मैक्सिमम सेवन डेज तक लग सकता है। अब प्रोडक्ट आपने घर पे ले आया, एक दो दिन यूज किया, उसके बाद हो सकेगा कुछ प्रॉब्लम आ गया, कोई फंक्शनैलिटी काम नहीं कर रही है, चाहे आप कुछ भी प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो, टीवी से लेकर के फ्रिज, फ्रिज से लेकर के कूलर, एसी, कुछ भी ऑर्डर किए हो, या हो सकेगा फोन ऑर्डर किए हो, या हो सकेगा कि ईयरफोन ऑर्डर किए हो, तो अब आपने प्रोडक्ट तो ले लिया लेकिन उसमें ना दो तीन दिन के बाद कोई प्रॉब्लम आ गया, तब उस केस में क्या करना है? तो उस केस में ना आपको Flipkart देता है एक सर्विस जो कि है रिप्लेसमेंट पॉलिसी या रिटर्न पॉलिसी। वो आपका सेवन डेज होता है, कई प्रोडक्ट में दस दिन होता है, कई प्रोडक्ट्स में और भी कम हो सकता है, कई प्रोडक्ट्स में ज़्यादा भी हो सकता है। तो वो आपके उसके पेज के अंदर दिखा दिया जाता है कि भैया सेवन डेज रिप्लेसमेंट पॉलिसी है या रिटर्न पॉलिसी है। तो ये जो ड्यूरेशन दिया जाता है दोस्तों, इस बीच में अगर कोई प्रॉब्लम है तब तो आपको डायरेक्टली रिप्लेसमेंट या रिफंड मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद अगर कोई प्रॉब्लम आएगा तब तो भाई फिर आपको लोकल सर्विस सेंटर जहां पर भी आपका होगा वहां जाकर के सब चीज ठीक करा लेना। बट अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि भाई इतना प्रॉब्लम है तो क्यों ही हम ऑनलाइन खरीदे, तो इसका भी एक जवाब मैं देना चाहूंगा। मैंने कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे भी हैं जो कि ऑफलाइन भी बाय किया है और वो प्रोडक्ट ना एक ही दिन के बाद खराब हो जाता है ना, तो जब मैं जाता हूं उनके पास तो कई सारे केसेस में बोला जाता है भाई आप सर्विस सेंटर जाओ ना, क्योंकि हम तो यहाँ प्रोडक्ट्स को केवल सेल करते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको फोन नंबर दे सकते हैं, बंदे को बुला सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ऑफलाइन में भी दिक्कत आती है, ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो के जरिए बता रहा हूं कि कैसे कैसे आपको चीजों को फॉलो अप करना है। अब यहां पर से ना कई सारे केसेस में ऐसा भी मैंने देखा है कि आप घर पे नहीं हो और आपको ओटीपी मिला है, तो आपने अपने घर वालों को बोला कि आप ले लो प्रोडक्ट को, और उनको लेट सपोज आइडिया नहीं है, उन्होंने उनको नहीं पता है कि भाई ये पोको का कौन सा फोन है, कौन सा कलर का मंगाया है हमारे बच्चे ने, और वो ले ले रहे हैं और आपने ओटीपी शेयर कर दिया। तो उस केस में ना बहुत दिक्कत आएगी भाई आपको रिफंड रिप्लेसमेंट कराने में, क्योंकि आपके पास कोई प्रूफ नहीं है। अब जहां पर भी बात आती है प्रूफ का, तो दिमाग में एक घंटी जरूर चमक रहा होगा कि हमें वीडियो रिकॉर्ड करना है, क्योंकि आप में से काफी लोग यार नॉर्मली फूड का वीडियोस बनाते हो, अपना खुद का सेल्फी लेते हो, तो वीडियो रिकॉर्ड करना बेहद ज़रूरी चीज़ है। अब आप open box delivery का प्रोसीड्योर स्टार्ट हो रहा है उसी समय से स्टार्ट कर लो, ताकि ना कभी भी आपको दिक्कत नहीं आए, क्योंकि यार इतना कम प्राइस, इतना डिस्काउंट में जब मिल रहा है तो थोड़ा सा दस मिनट का आप थोड़ा सा अगर पंगा ले ही लोगे वीडियो रिकॉर्डिंग करने के नाम पे तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। एंड जेन्युइनली मैं आपको बताता हूँ, ओपन बॉक्स रहे ना रहे, मैं हर एक चीज़ों को ना जब भी मंगाता हूँ तो उसका वीडियो तो बनाता ही हूँ, ज़रूरी है यार, मेरे लिए तो कंटेंट बन जाता है, बट आप भी इस तरीके से रिकॉर्ड करके रखा करो ताकि आपके पास प्रूफ रहे, ताकि कल को गए कोई अगर आपसे बोले कि नहीं जो हमने प्रोडक्ट भेजा था वही है और आप झूठ बोल रहे हो, तो आप नहीं फंसो बीच में। क्योंकि ऐसा कुछ लोगों के साथ हुआ है, वो बाहर हैं, घर वालों को बोले और प्रोडक्ट ले लिया गया, ओटीपी शेयर कर दिया गया, उसके बाद बहुत दिक्कत आती है। तो वीडियो प्रूफ होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आपका ओपन बॉक्स हो या फिर ना हो, भाई वीडियो प्रूफ ज़रूर रखना अनबॉक्सिंग करने के दौरान, और पूरे अच्छे से कर लेना ताकि ना पूरा सही लगे, ऐसा नहीं है कि कुछ आप भी झोल कर दो, तो वो चीज़ का ध्यान रखना। तो घुमा फिरा करके देखा जाए Flipkart का ये जो open box delivery आपको दिया जाता है ये हेल्पफुल ज़रूर है, और आप भी अपने फ्रेंड्स को हेल्प कर सकते हो उस वीडियो को शेयर करके। वैसे हाँ, कार्ड अप्लाई करने के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, जा करके देख लेना। और इस चैनल पर ना आपको बहुत ही कमाल के टेक रिलेटेड वीडियोस मिलते रहते हैं हमेशा, तो सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आप नए होंगे तो। और बाकी मन में अभी भी कोई डाउट है भाई कमेंट करो यार, 400 कमेंट्स का टारगेट है, पार करा देना, और 2000 लाइक टारगेट है, ज़्यादा नहीं है, आई होप आप करा दोगे। बाकी चलो इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.